बिस्मिल्लाइराख्मानिराहीम असलाम लेकुम टॉल फ्यू मी ताहरा आजम और आज का हमारा टॉपिक है जी तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जी इसमें पी क्या शोग कर रहा है पी शोई इंदे नेगेटिव लोग फ़र एक्जमपल अगर हमारे पस पी एच है तो वह तो किस तरह से कंवीनियंस जी इसे यहां पर एग्जमपल दी हुए जी अगर हमारे पास साइड़ जनान की कॉंसेशन है टर्रश पर माइनस थी ठीक है इंस्टेड ऑफ राइटिंगे जी इसकी पी है जो है वो थ्री है ठीक है तो तो कंवर्ट दाइंट इंट पॉजिटि घड़िजन की कॉंसेशन जाधा होगी तो हमारी पी-अच की आएगी कम आएगी पिकोज़ एटिस नेगिटिव लोग अगर हमारे पास घड़िजन जाद है उसकी पी-च कम आएगी और उसका मतलब क्या है कि हमारा जो एसिड है वो क्या है स्ट्रोंग है इसे तरह से हिर ही कलन कर दिशारी चलवा है तो थूलिकशन काम है क्या है जादा बश्वातर करना अचल प्रसवारी एज अडा खार धूल आ ग flashy स्वारी बिक का अगर अगोровे जो ब्सट्र dobr कर conclude घ्री पटो से अदैंने अट सुप्ट खार शाला ग puzzled कर देदिका लीजाए है तो अब यहाँ पर हम देखेंगे कि हमें PKA और PKA B की जरूरत क्यूं पढ़ती है PKA और PKA B की जरूरत क्यूं पढ़ती है अब इस यह वाला जो पॉइंट है इसकी सब्सद्दा जो हमारे पास importance है वो है ड्रग में कैसे तो अब हमने देखना है कि यह हमारी बॉड़ी में जब यह stomach में जाएगी यह जब यह intestine में जाएगी तो उस pH पे यह किस तरहां से behave करेगी यह ionize रहेगी यह unionize रहेगी वो सारी जो characteristics study करने के लिए हमारे पास जो PKA value यह बहुत important है और मेरी next video इसे चीज़ पहोगी कि हमारी ड्रग जो है वो किस तरहां से pH से effect होती है ठीक है जी second point है जी किसलिए हम use करते हैं PK और PKB value को to study the degree of ionization के हमारा acid or base की सब तक ionize हो चुका है इसे तरह से strength of acid or base acid or base की strength find करने के लिए तो यहाँ पर एक question ही आता है कि क्या acid or base की strength हम pH से find नहीं कर सकते नहीं जी acid or base की strength find करने के लिए हमें PK A और PK B की तरफ जाना पड़ता है उसका reason यह है कि जब हम pH की बात करते हैं तो pH is concentration dependent फर इसमपल अगर हम ले जी HCl ले ले उसका 1 molar भी ले ले 2 molar भी ले ले ठीक है तो 1 molar और 2 molar की pH हमारे पास फरग आएगी ठीक है 1 molar 2 molar की pH क्यूंकि उसकी concentration फरग है तो pH जो है वो concentration dependent है लेकिन अगर हम PK A की बात करें तो वो चाहे हम 1 molar HCl ले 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 चाहे हम 2 molar HCl ले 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 चाहे हम 10 molar HCl ले ले सब की PK वैल्यू सेम आएगी reason क्योंकि हमारे पास PK A क्या है this is a ratio ratio between the ionized and unionized ठीक हो गया तो इसलिए हमने जब acid या बेस की strength find करनी होती है यह find करना था हमारे acid या और base रहा हो किस हद तक ionize हो चुका है या वो proton accept करेगा donate करेगा to specific pH तो हम move करते हैं towards PK A and PK B तो अब तक आपनों को यह समझ आ गया होगा कि हम PK A और PK B को क्यों पढ़ रहे हैं तो हम move करते हैं mathematical derivation की तरफ mathematically इसको देख लेते हैं जी PK A जो है हमारे पास for example हमने एक acid लिया HA जोके weak acid है और water की presence में ionized हो गया into A negative H3 positive हमने उसका constant के लिए equilibrium constant लिखने का तरीका यह है कि हम product concentration को उपर लिखते है reactant concentration को जो है वो denominator में लिखते हैं ठीक है जी और PK क्या आजाएगा जी इसका negative log of KA अब आप यहाँ पर देखेंगे जब हमने equilibrium expression लिखा है तो हमने वहाँ पर जो reactant में water था उसको ignore किया है उसका reason क्या है कि जब हम equilibrium expression लिखते हैं उसका एक rule यह है कि जो pure liquids और pure solids होते हैं उनको हम include नहीं करते अपने expression में एक और rule यह भी है कि अगर हमारा कोई reactant excess में है तो उसको भी हम expression में include नहीं करते तो यहाँ पर water excess में भी है और water जो है हमारे पास वो क्या है जी pure liquid है इसलिए हम उसका अपने equilibrium expression में include नहीं कर रहे है again ka value अगर ज़्यादा होगी तो pka कम आएगी क्यों कम आएगी negative log की वज़ा से और अगर pka कम आएगी इसका मतलब हमारा acid क्या है strong है इस तरह से ka अगर कम आएगी तो pka ज़्यादा आएगी और अगर pka ज़्यादा आएगी तो इसका मतलब हमारा acid क्या है vk acid है ठीक है जी pk b की तरफ move करते है base हमने ली water के रिप्रेद्स में bh plus बनाएगी अच्छा अब वहाँ पर acid ने proton donate किया था base ने proton accept किया तो ज़्यादा तर हम तीन concept पढ़ते है acid और base के मैं revise करवा देती हूँ जी arheneas concept कहता है जी acid proton donate करता है in aqueo solution base hydroxoline donate करती है in aqueo solution दूसरा concept आता है हमारे पास bronzed lorry concept bronzed lorry कहता है जी base ने proton accept करना है और acid ने proton donate करना है तीसरा concept आता हमारे पास levis concept levis concept कहता है acid ने electron accept करना है base ने electron donate करना है तो यहाँ पर हम जिस concept के हवाले से पढ़ रहे हैं वो है हमारे पास bronzed lorry concept तो यहाँ पर हमारे पास जो base है उसे जब proton accept कर लिया base ने proton accept कर लिया तो वो क्या बन गगी conjugate acid base proton accept करके जो चीज़ बनाएगी वो conjugate acid होगी acid proton donate करके जो चीज़ बनाएगा वो क्या होगा conjugate base ठीक है next time हम इसकी kb लिख लेंगे product super rectants नीचे h2 को ignore कर दिया gain pkb के आजएगी negative log of kb again वही rule kb ज़ादा होगा तो pkb के value pkb की value है वो कम आजएगर हमारे पास strong base होगा इसी तरह से अगर kb की value कम होगी तो pkb ज़ादा आजएगर वो क्या होगा weak base होगा आगे हम भूब करतें towards the relationship between pka and pkb ठीक है जिसका relationship देख लेते हैं again हमने acid लिया water के presence में इसके proton donate कर दिया conjugate base बना ली उसका k a लिख लिख लिया बिल्कुल ऐसी जैसे पहले लिखा था हमने अब यही वाली conjugate base उठाई a negative अगले reaction में यही वाली conjugate base उठाई और in the presence of water उस ने क्या किया proton accept कर लिया इसी conjugate base ने दुबारा क्या बना दिया acid बना दिया ठीक है तो अब इसका अगर यह base है तो इसके लिए हम kb लिख सकते हैं ठीक हो गया इसके लिए हमने kb लिखा product उपर लिखे reactants नीचे लिखे k a को kb से next हमने multiply कर देना है multiply करने से हमारे पास जो answer आ रहा है h3o plus plus into oh minus यह दो चीजह आ रही है हमारे पास आब इन दो चीजह का product हमारे पास क्या आता है k w k w है water का dissociation constant है जिसकी value हमारे पास होती है calculated value 10 raise to power minus 14 अब यह 10 raise to power minus 14 क्यों होते है हमारे पास 10 raise to power minus 7 होती है h plus 10 raise to power minus 7 होती है oh minus चीक है हमारे पास या वैलिए अधर टनरश पार-14 आजाती है temperature is important because it is temperature dependent temperature change होगा तो हमारे पास यह constant B change होगा remember this thing equilibrium constant is temperature dependent but not dependent on the initial concentration therefore it is concentration independent concentration independent है temperature dependent है ठीक है जी तो यहाँ पर अब हम negative log ले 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 लेंगे तो हमारे पास answer क्या आजाएगा Pka plus Pkb is equals to Pkw और जब हम 10 विश्पर माइनस 14 पे नेगिटिव लोग ले लेंगे तो महारे पास आंसर आजेगा जी 14 So this is the equation that is telling the relationship between PKA and PKB Next video होगी Henderson-Hasselbeck equation पे और drug किस तरह से effect करती है effect होती है due to pH So stay tuned and thank you